हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? तो आज मैं लेके आई हूँ आलू का पकोड़ा। कम मेहनत में बनाए बिल्कुल मार्केट जैसी क्रिस्पी करारा आलू का पकोड़ा। बहुत ही टेस्टी बनने वाला है आज का वीडियो, तो एंड तक ज़रूर देखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो मैंने यहाँ पर तीन कप बेसन लिया है।
अब इसमें हम गाढ़ा बैटर बनाने के लिए थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे। देखो दोस्तों, हमने यहाँ पर गाढ़ा घोल बना के तैयार कर लिया है। देखो दोस्तों, हमने जो घोल बनाया है वो अपने ही जगह पर आके रुक रहा है। अब यहाँ पर हम स्वाद अनुसार नमक लिए हैं
और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं।
ध्यान रहे कि कोई लम्स ना हो। अब यहाँ पर हम दो मीडियम साइज़ के प्याज को काट कर डाल लिए हैं। यहाँ पर दो बारीक कटा हुआ मिर्च लिए हैं और थोड़ा सा मेथी पत्ती, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा।
और
और सभी को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। देखो दोस्तों, हमने सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है।
अब यहाँ पर हम सर्कल शेप में आलू को बारीक काट लिया है। अब हम आलू को इसमें डाल लेते हैं और सभी तरफ़ अच्छे से मिला के डाल लेते हैं।
ध्यान रहे कि उसी टीम में हमें नहीं पलटना है। थोड़ा कलर चेंज हो गया है, जैसे कि यहाँ पर देखो। अब हम इसे अच्छी तरह से पलट लेते हैं। आपको देखने से ही पता चल रहा होगा एकदम करारे करारे लच्छेदार फ्लेक्स।
हमारा आलू का पकोड़ा बन के तैयार हो गया है।
तो दोस्तों, आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएँ। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.